Hey guys, welcome to Devbhoomi Career Point. तो देखिए SSC 10+2 इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है और आवेदन कर सकते हैं अब आप 10+2 की वैकेंसी के लिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अलग अलग पोस्ट होते हैं, specially ten plus two higher secondary post होते हैं, like clerical and postal assistant, data entry operator, ठीक है। तो आप देख लीजिएगा ये फॉर्म और इससे संबंधित सभी जानकारी मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। तो combined higher secondary level ten plus two examination है 2018। अगर आप देखिए फॉर्म भरना चाहते हैं, ऑनलाइन एप्लीकेशन की डेट है 5 मार्च से 5 अप्रैल तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और लास्ट डेट है देखिए एप्लीकेशन की 5 अप्रैल, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए ऑनलाइन पेमेंट होगा इसमें 100 रुपये का, तो ऑनलाइन पेमेंट आप कर सकते हैं। 7 अप्रैल तक लास्ट डेट है और चालान के थ्रू भी कर सकते हैं, ऑफलाइन चालान के थ्रू 7 अप्रैल तक। और देखिए date of computer based examination जो रखा गया है इसमें अभी एक प्रपोजल डेट है कि 1 जुलाई 2019 से 26 जुलाई 2019 तक ये एग्ज़ाम का जो प्री पेपर होगा वो करवा लिया जाएगा। और टायर 2 एग्ज़ाम जो होगा, डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है, निबंध ऐसे राइटिंग का, वो 29/9/2019 को प्रस्तावित है, ठीक है। तो बाकी इनसे जुड़े हुए जो भी महत्वपूर्ण बातें हैं वो मैं आपको बताता हूँ। पे स्केल की मैं बात करूँ तो देखिए मैंने बोला आपको यहाँ पे इसमें आपकी तीन पोस्टें हैं। फर्स्ट है लोअर डिवीजन क्लर्क, जिसको एलडीसी बोलते हैं, ठीक है, ग्रेड पे 1900 का है। दूसरा पोस्टल असिस्टेंट की पोस्ट है इसमें, और सॉर्टिंग असिस्टेंट एसए और पीए पोस्ट ऑफिस में ग्रेड पे 2400 का है। फिर तीसरी पोस्ट है डाटा एंट्री ऑपरेटर की, ठीक है, 2400 का ग्रेड पे है। तो कुल मिला के जो आपकी स्टार्टिंग जो सैलरी होगी वो twenty seven to thirty K around approx, ठीक है, 27 से 30 हज़ार पर मंथ होगी इसमें अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो। अब बाकी अन्य महत्वपूर्ण बातें देखिए, वैकेंसी ओपन नहीं की है एसएससी ने, ठीक है, और बाकी रिजर्वेशन अपने कैटेगरी के अनुसार मिलेगा इसमें। और एज की काउंटिंग जो होगी आई थिंक जनवरी है इसमें एज काउंटिंग, अभी देख लेते हैं। और उम्र वैसे इसमें होती है एटीन टू ट्वेंटी सेवन, अट्ठारह से सत्ताईस साल तक के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है age limit. Age limit for the post is eighteen to twenty seven years as on one eight two thousand, मतलब आयु की गणना 1 अगस्त 2019 को होगी, ठीक है, मतलब 2 अगस्त उन्नीस सौ बयानबे के पहले के कैंडिडेट और 1 अगस्त 2001 के बाद के जन्मे कैंडिडेट इस फॉर्म को नहीं भर सकते, इसके बीच वाले होने चाहिए। बाकी अलग अलग कैटेगरीज को अलग अलग रिजर्वेशन मिलेगा, S C S T five years, O B C three years. थोड़ा यहाँ पे एक आ, मेरे को समझ में नहीं आ रहा कि ई डब्ल्यू एस का इसने जिक्र किया है फॉर्म में, ठीक है, अभी ई डब्ल्यू एस का जिक्र किया है, अगर आप देखेंगे विस्तृत फॉर्म मैं आपको भेजूंगा टेलीग्राम चैनल पे, आप देख लीजिएगा एक बार। लेकिन फिर भी यहाँ पे एज में रिलैक्सेशन नहीं दिया गया है ई डब्ल्यू एस को, तो इस रिजर्वेशन का फ़ायदा ही क्या है फिर समझ में नहीं आता मेरे को, क्योंकि देखिए जनरल कैटेगरी को ई डब्ल्यू एस मिला है और जनरल कैटेगरी का जनरल से ही यहाँ पे फाइट बैक होने वाला है, तो कोई फ़ायदा ही नहीं है, कोई बेनिफिट ही नहीं है इसमें कि आपस में ही कैंडिडेट उलझ रहे हैं, ना एज का फ़ायदा मिल रहा है, ना इसमें कोई फ़ी माफ़ मिल रही है ना, तो कोई फ़ायदा है। अब बात की जाए देखिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, तो देखिए एक अगस्त 2019 तक जो अभी अपीयर्ड में है ट्वेल्थ वाले वो भी भर सकते हैं इसको, लेकिन ध्यान रखिएगा एक अगस्त 2019 तक आपका रिजल्ट आउट हो जाना चाहिए, ठीक है। एक अगस्त तक आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए। तो अभी जो ट्वेल्थ क्लास में है वो कैंडिडेट भी भर सकते हैं, बशर्ते आप एक अगस्त 2019 को 18 वर्ष की आयु पूर्ण कर रहे हो। L D C, J S C, P S A, S A, D E O सभी के लिए ट्वेल्थ स्टैंडर्ड है और इसके इक्विवेलेंट मतलब टेंथ प्लस डिप्लोमा वाले भी इसको अप्लाई कर सकते हैं, रेगुलर डिप्लोमा जिसका पॉलिटेक्निक और टेंथ है, ठीक है, क्योंकि पॉलिटेक्निक जो डिप्लोमा होता है ट्वेल्थ के ही इक्विवेलेंट माना जाता है, इसको आप समझिए। बाकी यहाँ पे दिया गया देखिए as per UGC open and distance learning regulations 2017 published in official gazette on तेईस छः दो हज़ार सत्रह अंडर पार्ट वन। ये बोला गया है कि यहाँ पे अगर किसी ने ओपन और डिस्टेंस लर्निंग मोड से दो हज़ार सत्रह से बाद में कोई डिग्री की है तो वो मान्य नहीं होगी, ठीक है। जैसे कोई लोग इंजीनियरिंग की करते हैं तो डिस्टेंस एजुकेशन से इंजीनियरिंग और डिप्लोमा वगैरह मान्य नहीं है, ये साफ बताया गया है एसएससी के इस नोटिफिकेशन में। बाकी नॉर्मली ट्वेल्थ पास ही है इसमें, ठीक है। आप बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी की, तो मात्र सौ रुपये है एप्लीकेशन फ़ी और आप ऑनलाइन किसी भी माध्यम से इसको जमा कर सकते हैं। वुमेन कैंडिडेट्स और S C, S T, P W D और एक्स सर्विस में एक्स सर्विसमैन जो हैं इनके लिए आ, कोई फीस नहीं है, ये एग्जेम्प्टेड है, ठीक है, छूट है इनको। अब बात करते हैं सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन। बात करें मैं एनआर जोन की बात करता हूँ तो नॉर्थ जोन में आपको यहाँ पे उत्तराखंड में सभी चार पाँच सेंटर आई थिंक मिल जाएंगे, ठीक है, तो बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत है नहीं। तो देखिए नॉर्थ रीजन है हमारा, दिल्ली, राजस्थान और उत्तराखंड। तो यहाँ पे आप देहरादून, हल्द्वानी, रुड़की, ठीक है, तीन प्लेसेस पे डाल सकते हैं अपना एग्ज़ाम सेंटर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और बाकी अब जो एग्ज़ाम होगा देखिए दो दो चरणों में होगा, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ, tier one and tier two. Tier one में आपका एक वैकल्पिक प्रश्न पत्र आएगा जिसमें आपका पच्चीस क्वेश्चन की इंग्लिश के क्वेश्चन बेसिक नॉलेज के होंगे, पच्चीस की जनरल इंटेलिजेंस होगी, पच्चीस की आपकी रीजनिंग होगी और पच्चीस का आपका सामान्य ज्ञान होगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। फिर से एक बार देखिए बता देता हूँ, इंग्लिश के होंगे पच्चीस क्वेश्चन, रीजनिंग के होंगे पच्चीस क्वेश्चन, मैथ के होंगे पच्चीस क्वेश्चन और सामान्य अध्ययन के होंगे पच्चीस क्वेश्चन। तो कुल मिला के सौ नंबर का पेपर होगा। हिंदी इंग्लिश दोनों में ये पेपर आएगा, लेकिन जो इंग्लिश वाला पोर्शन है वो दोनों के लिए कंपलसरी है, तो इंग्लिश वाले इंग्लिश में ही करेंगे। साठ मिनट दिए जाएंगे, ठीक है, ध्यान रखेंगे, साठ मिनट मतलब एक घंटे का पेपर होगा, ध्यान रखेंगे। तो काफ़ी एफिशिएंसी और काफ़ी एक्यूरेसी चाहिए इस पेपर में आपको, और नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे पॉइंट फाइव जीरो, ठीक है, वन बाई फोर है, ध्यान रखेंगे, क्योंकि दो नंबर का एक क्वेश्चन है, ठीक है, दो नंबर का एक क्वेश्चन है तो पॉइंट फाइव माइनस मार्किंग है, तो वन बाई फोर ही है नेगेटिव मार्किंग।
और बाकी जो सिलेबस है, सिलेबस वगैरह आप देखिए जो भी है इंग्लिश लैंग्वेज में आप देखें तो पूरा दिया है ऑफिशियल नोटिफिकेशन में सिलेबस, उसने कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आएंगे। मैं आपको ये पीडीएफ सेंड कर दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल पे, आप वहाँ पे वॉच कर लीजिएगा, ठीक है। तो गाइज देखिए जो भी डिस्क्रिप्टिव पेपर जो सेकंड होगा यहाँ पे देखिए सौ मार्क्स का होगा, पेन एंड पेपर मोड में होगा ये, ठीक है। एक ऐसे होगा दो सौ से ढाई सौ शब्द का ध्यान रखेंगे, और एक लेटर राइटिंग होगा इसमें पर डेढ़ सौ से दो सौ शब्दों का, और तैंतीस परसेंट यहाँ पे लाने हैं खाली, क्वालिफाइंग नेचर का है ये। फर्स्ट पेपर के अकॉर्डिंग ही आपकी मेरिट बनेगी, इस चीज़ का ध्यान रखें। बस आप टाइपिंग टेस्ट में पास हो। तीसरा जो टेस्ट होगा यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट, टाइपिंग टेस्ट या स्किल टेस्ट होगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। टाइपिंग नॉर्मली होती है जितनी और जगह मांगी जाती है जैसे उत्तराखंड वगैरह में, ठीक है। तो ये फॉर्म जो भी एलिजिबल कैंडिडेट है इसको भर लीजिएगा। बाकी पूरी जानकारी अगर आपको चाहिए तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन मैं शेयर कर रहा हूँ टेलीग्राम चैनल पे, आप वॉच करें। Thank you.